Hello everyone, this is Zaid Malik and I hope you have a wonderful day. तो बच्चों आज हम chapter eigen value and Cayley Hamilton theorem की फर्स्ट आर्टिकल करने जा रहे हैं। स्टेटमेंट है बच्चों, prove that lambda is an eigen value of n rowed square matrix A over field F if and only if determinant A minus lambda I equal to zero. तो बच्चों हमने प्रूव करना है कि लैम्डा ए मैट्रिक्स, ए क्या है हमारी एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, इसका आइगन वैल्यू होगा इफ एंड ओनली इफ अगर ये इस कंडीशन को फॉलो करे। ठीक है बच्चों, अब जैसे कि बच्चों हमने पिछली वीडियो में पढ़ा, जिसमें हमने इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन के बारे में बात करी थी और वहाँ पर हमने टॉपिक पढ़ा था eigen value and eigen vector. तो बच्चों मैंने आपको वहाँ बताया था कि ए हमारा अगर कोई एक स्क्वायर मैट्रिक्स है और लैम्डा जो है, ये डेफिनेशन ऐसी थी कि ए हमारा कोई एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स है ओवर फील्ड है, ओवर फील्ड एफ, और बच्चों लैम्डा जो कि वो फील्ड एफ से ही बिलोंग कर रहा है उसको हम आइगन वैल्यू तब कहेंगे, आइगन वैल्यू तब कहेंगे अगर वहां पर एक एक्स मैट्रिक्स एग्जिस्ट करता हो और उसका ऑर्डर एन इंटू वन हो। तो बच्चों ये बातें थी हमारी। और बच्चों इस फॉर्म में हमारी जो एक फॉर्म थी, हम कह सकते हैं कि जो इसकी एक इंपॉर्टेंट फॉर्म है eigen value and eigen vector की, वो थी A x equal to lambda x. तो बच्चों यहाँ पर ए हमारा मैट्रिक्स था, एक्स हमारा था आइगन वेक्टर, लैम्डा था आइगन वैल्यू। तो बच्चों अगर ये फॉर्म हमारी बनती है तो मतलब आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर हमारा फुलफिल हो रहा है। तो बच्चों यहाँ पर भी देखें, यहाँ पर हमने प्रूव करना है कि लैम्डा आइगन वैल्यू है ए मैट्रिक्स का और ए हमारी क्या स्क्वायर मैट्रिक्स है। ये सारी कंडीशन है कि ए हमारी स्क्वायर मैट्रिक्स है ओवर फील्ड एफ, यहाँ पर भी ओवर फील्ड एफ है। ठीक है, और बच्चों नेक्स्ट टॉपिक में हमने क्या पढ़ा था, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ मैट्रिक्स। और बच्चों वहां पर हमने पढ़ा था कि अगर लैम्डा आइगन वैल्यू हो ए मैट्रिक्स की तो बच्चों ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो, इसको हम बोलेंगे कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। और बच्चों इस केस में लैम्डा हमारा क्या होता है, CHARACTERISTIC ROOT.
ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। अगर आपको नहीं चल रहा पता कि मैं क्या कह रहा हूँ तो प्लीज़ जो पीछे वाली वीडियोज़ है इंट्रोडक्शन की वो देखें, इंट्रोडक्शन की वीडियो देखा करें, डायरेक्टली मत आया करें वरना आपको समझ नहीं आएगा, ठीक है ना। तो बच्चों देखें यहाँ पर हमने प्रूव करना है तो इसको हम लेट कर लेते हैं कि consider, consider lambda is an eigen value, eigen value of n rod square matrix A over field F। तो बच्चों ये हमने जो फर्स्ट लाइन लेट कर ली कि लैम्डा EIGEN Values है n rod square matrix A की ओवर फील्ड एफ। अगर बच्चों ये कंडीशन हमारी बन रही है तो यहाँ पर कौन सी फॉर्म बनेगी हमारी, A x equal to lambda x. ठीक है बच्चों, ये फॉर्म बनेगी अगर लैम्डा ए का EIGEN Values होगा तो ये फॉर्म को वो फुलफिल करेगा, ठीक है, फॉलो करेगा। अब बच्चों हमने क्या करना है, हमने ये फॉर्म बनानी है। अगर हमारी ये फॉर्म बन जाए, ठीक है ना, ये इक्वेशन वाली फॉर्म बन जाए तो इसका मतलब बच्चों होगा कि लैम्डा EIGEN Values है। अभी हमने सिर्फ लेट किया है, इसको हमने प्रूव करना है और प्रूव कब होगा, अगर ये कंडीशन हमारी बन जाए। तो बच्चों देखें, हम लैम्डा एक्स को जो कि राइट हैंड साइड में उसको हम ट्रांसफर कर लेंगे लेफ्ट हैंड साइड में। तो बच्चों ये बन जाएगा A x minus lambda x equal to right hand side में बाकी रह जाएगा जीरो। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हमने क्या करना है कि ए एक्स, ठीक है, minus lambda I x equal to zero. अब बच्चों यहां पर मैंने आई क्यों लगाया, आई है एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आपको पता ही होगा कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स क्या होता है। जो मैट्रिक्स इस फॉर्म में होता है one zero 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 one zero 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 one, जिसके डायगोनल के एलिमेंट्स वन वन होते हैं और बाकी सारे एलिमेंट्स जीरो जीरो होते हैं। तो बच्चों अगर, अगर मैं किसी भी मैट्रिक्स के साथ, जैसे कि हमारे पास ए मैट्रिक्स है, उसके साथ मैं आई मैट्रिक्स मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करूं तो बच्चों हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो ए मैट्रिक्स ही आएगा। मतलब किसी भी मैट्रिक्स में आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करने के बाद जो हमें रिजल्ट मिलता है वो हमें वही मैट्रिक्स मिलेगा। तो बच्चों यहां पर भी लैम्डा तो हमारी एक स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन एक्स क्या है हमारा एक मैट्रिक्स है, जिसका ऑर्डर क्या है एन इंटू वन, ठीक है, जिसमें वन कॉलम है। अगर हम x के साथ i को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें रिजल्ट में x ही मिलेगा। आप करके देख लेना बच्चों, ठीक है ना, आप करके देख लेना, आपको x ही मिलेगा। अब बच्चों ये जो i हमने अपनी सहूलत के लिए लगाया, अब बच्चों हम क्या करेंगे कि देखें अगर एक्स आई लिखें या एक्स लिखें बात तो एक ही है, तो इसलिए मैंने एक्स की जगह पर एक्स आई लिख लिया, ठीक है ना, मल्टीप्लाई में आगे पीछे हो सकता है। अब बच्चों हम क्या करेंगे, एक्स एक्स को निकाल लेंगे कॉमन, ठीक है जी, निकाल लिया कॉमन, ए माइनस लैम्डा यहाँ पर बाकी बच गया और एक्स को हमने निकाल लिया कॉमन, इक्वल टू जीरो, ठीक है बच्चों। अब देखें ये जो ब्रैकेट है और ये एक्स मल्टीप्लाई में है, हम क्या करेंगे इस एक्स को जीरो के नीचे डिनोमिनेटर में भेज देंगे, equal to zero x, zero upon x. अब बच्चों अगर हमारा न्यूमिनेटर में जीरो हो और नीचे चाहे जितनी भी बड़ी रकम हो, जैसे कि यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर बेशक टेन थाउजेंड हो, वन लाख हो, तो लेकिन अगर न्यूमिनेटर में जीरो है तो बच्चों उसका रिजल्ट क्या आता है, जीरो ही आता है। तो यहाँ पर बच्चों क्या है कि x हमारा है वो तो नॉट इक्वल टू जीरो है। ये मैंने आपको बताया था कि x जो होगा, हमारा इंट्रोडक्शन वीडियो बताया था मैंने कि जो x हमारा होगा EIGEN VECTOR वो नॉट इक्वल टू जीरो होगा, जो कि यहाँ पर है कि x की कोई ना कोई वैल्यू है, लेकिन अगर न्यूमिनेटर में जीरो आ गया तो बच्चों ये जीरो बन जाएगा, ठीक है ना बच्चों। तो इसको हम रब करके यहाँ लिख सकते हैं, या फिर आपको ऐसा करना ऐसे ही रख लेना, ठीक है ना। अब बच्चों हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, ये हमारा जीरो बन गया, या फिर मैं एक स्टेप और लिख लेता हूँ, a minus lambda I equal to zero. अब बच्चों हमें जरूरत है डिटर्मिनेंट की। ए माइनस लैम्डा आई हमारा क्या है, एक मैट्रिक्स है, ए हमारा मैट्रिक्स है, लैम्डा EIGEN Values है, आई क्या आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। तो बच्चों अगर ए में से लैम्डा आई हम सब्ट्रैक्ट करें, एक मैट्रिक्स में से अगर हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कुछ मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करें तो बच्चों हमें जो रिजल्ट मिलेगा वो भी एक मैट्रिक्स ही मिलेगा। तो बच्चों ये एक मैट्रिक्स है, अगर इसका हम डिटर्मिनेंट कर दे तो उसको हम कैसे लिखेंगे, A minus lambda I, determinant A minus lambda I लिखेंगे। और बच्चों जीरो, जीरो का जो डिटर्मिनेंट होता है वो जीरो होता है, तो बच्चों ये जीरो ही रहेगा। तो बच्चों देखें हमने इस फॉर्म से ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट वाली फॉर्म बना ली। अगर हमारी ये फॉर्म बन जाती है तो इसका मतलब बच्चों क्या हुआ कि लैम्डा EIGEN Values है किसका, एन रोड स्क्वायर मैट्रिक्स का। तो बच्चों यहाँ पर मैट्रिक्स कौन सी है, ए ओवर फील्ड एफ। इसका मतलब बच्चों क्या हुआ कि हमने प्रूव कर लिया, हेंस प्रूफ, ये लिखना है लास्ट में, ठीक है ना, hence proof. Okay so student I hope कि आपको आर्टिकल फर्स्ट समझ आया होगा। अब हम करते हैं आर्टिकल सेकंड, उससे पहले आप इतना नोट कर लें, फिर हम आगे बात करते हैं। Now students article number second है, if X is a characteristic vector of matrix A corresponding to characteristic value lambda, then Kx is also a characteristic vector of A corresponding to the same characteristic value lambda where k not equal to 0.
बच्चों अब ध्यान समझो, यहाँ पर हमें ये बोल रहा है कि x हमारा एक कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर है मैट्रिक्स A का, कोरस्पॉन्डिंग कैरेक्टरिस्टिक वैल्यू क्या है, लैम्डा। तो हमने बच्चों शो क्या करना है कि के एक्स, यहाँ पर x था अब है के एक्स भी एक कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर होगा इस ए मैट्रिक्स का और corresponding same characteristic value lambda, और यहाँ पर k क्या नॉट इक्वल टू जीरो, कोई एक हमारी क्वांटिटी है। अब बच्चों ये हम देखते हैं ये हमने कैसे करना है। यहाँ पर हमें बच्चों बोला है कि इफ, ठीक है ना, हमें मतलब एक टाइप से गिवन है, अगर हमें कोई चीज गिवन होती है तो उसको हम जब प्रूफ करते हैं तो लिखते हैं since, since x is a characteristic value of A corresponding to characteristic vector of A, x क्या है, vector of A corresponding to characteristic value lambda. ठीक है बच्चों, x हमारा कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर है A का corresponding to characteristic value lambda. तो बच्चों ये इस कंडीशन को फॉलो करेगा, A x equal to lambda x. ठीक है बच्चों, और बच्चों यहाँ पर क्या होगा कि जो x होगा हमारा वो नॉट इक्वल टू जीरो होगा। ये बात हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ी थी, ठीक है ना, कि x जो हमारा होता है वो n इंटू वन ऑर्डर का एक मैट्रिक्स होता है, लेकिन वो नॉट इक्वल टू जीरो होता है। ठीक है ना बच्चों, अगर ये फॉर्म बन रही है तो x हमारा नॉट इक्वल टू जीरो है। ठीक है, अब बच्चों हमने यहाँ पर करना क्या है, हमने के एक्स को, के एक्स को यहाँ पर x है, अब यहाँ पर के एक्स को हमने कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर बनाना है और उसका आइगन वैल्यू, ठीक है ना, I am sorry characteristic value, वैसे बोलते तो आइगन वैल्यू ही है, लेकिन यहाँ पर जो वर्ड यूज किया गया कैरेक्टरिस्टिक वैल्यू, हमने वो यूज करना है कि उसका कैरेक्टरिस्टिक वैल्यू लैम्डा ही हो। मतलब क्या है बच्चों, समझो इस बात को कि x की जगह पर हम कुछ ऐसा प्रूव करें कि ये के एक्स हो, x की जगह पर के एक्स हो और बच्चों लैम्डा यहाँ लैम्डा हो और x की जगह पर के एक्स हो। ठीक है बच्चों, हमने x को के एक्स में कन्वर्ट करना है और यहाँ पर भी x को के एक्स में कन्वर्ट करना है। इसका मतलब बच्चों क्या हुआ, के एक्स हमारा एक वेक्टर है, ठीक है ना, और लैम्डा क्या है, एक आइगन वैल्यू है।
क्योंकि अगर ये फॉर्म बन रही है तो x हमारा EIGEN VECTOR है, लैम्डा आइगन वैल्यू है, जिसको यहाँ बोला है कैरेक्टरिस्टिक वैल्यू और कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर। तो बच्चों हमने ये फॉर्म बनानी है कि के एक्स भी एक कैरेक्टरिस्टिक वेक्टर है जिसकी eigen value characteristic value lambda है। और अगर ऐसी कंडीशन बनी तो अगर x not equal to zero है तो के एक्स भी हमारा नॉट इक्वल टू जीरो होगा। तो बच्चों हमने ये फॉर्म बना दी। ध्यान समझे, एग्जाम में ये आर्टिकल आता है। हमने क्या करना बच्चों, इस फॉर्म में, ठीक है ना, इस फॉर्म में हमने बोथ साइड के का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। हम क्या करेंगे, के का मल्टीप्लाई करेंगे। हमने बच्चों बोथ साइड के का मल्टीप्लाई किया। अब बच्चों जैसी जैसी हमने फॉर्म बनानी है वैसे वैसे हम के को अरेंज करेंगे, उसकी पोजीशन चेंज करेंगे, ठीक है बच्चों। देखें ए को हम बाहर निकाल लेंगे, के को हम अंदर कर लेंगे, इक्वल टू लैम्डा को बाहर निकाल लेंगे और के को हम अंदर कर लेंगे। और बच्चों अगर ये हमारी फॉर्म तो बन गई, ठीक है ना, ये सब मल्टीप्लाई होता है, हमने अपनी सहूलत के लिए यहाँ पर ब्रैकेट डाल लिए और के को हमने उसकी जो पोजीशन चेंज करके उसको अरेंज कर दिया। अब बच्चों यहाँ पर हमें लिखना है कि where K x not equal to zero. अगर बच्चों हमने ये लिख दिया कि where K x not equal to zero, तो इसका मतलब बच्चों क्या हुआ कि K x is characteristic vector of A corresponding to characteristic value lambda. बस बच्चों इतना ही था। हमें ये चीज रखनी बहुत जरूरी है कि K x not equal to zero. आप कहोगे बहुत छोटा था जी, इतना ही था, बस हम इतना कर देंगे फुल मार्क्स मिलेंगे हमें। ओके, तो बच्चों सेकंड आर्टिकल भी आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब हम करते हैं थर्ड आर्टिकल, तो उससे पहले आप इतना नोट कर लें, फिर हम आगे बात करते हैं। नाउ स्टूडेंट्स, अब हम करने जा रहे हैं थर्ड आर्टिकल। स्टेटमेंट है बच्चों, if X be an eigen vector of n rowed square matrix A over field F, then X can not correspond to two distinct eigen values. तो बच्चों इस बात को समझो कि ये आर्टिकल क्या कहना चाह रहा है। ये बोल रहा है कि अगर x हमारा EIGEN VECTOR हो n rowed square matrix A का ओवर फील्ड एफ, तो क्या बच्चों ये जो x हमारा EIGEN VECTOR है इसकी दो डिस्टिंक्ट EIGEN Values हो सकती हैं। बात को समझो बच्चों, गहराई में जाओ। अगर x A का EIGEN VECTOR है तो मैंने आपको बताया था इंट्रोडक्शन में कि EIGEN VECTOR तभी एग्जिस्ट करता है जब उसका आइगन वैल्यू होता है।
और बच्चों आइगन वैल्यू क्या होता है? लैम्डा, मतलब कि A x equal to lambda x. अब बच्चों यहां पर बात करी गई है कि x के दो डिस्टिंक्ट EIGEN Values नहीं हो सकते, तो ये हमने प्रूव करना है। मतलब कि बच्चों की अगर हम लिखें कि A x lambda one x, एक तो ये आइगन वैल्यू हो गई, ठीक है, x का एक आइगन वैल्यू लैम्डा वन हो गया। अगर बच्चों हम लिखें A x lambda two x, ये सेकंड आइगन वैल्यू हो गया x का, EIGEN VECTOR का, ठीक है ना बच्चों, इस फॉर्म में। तो बच्चों हमने क्या शो करना है कि लैम्डा वन और लैम्डा टू इक्वल है, एक ही चीज है, lambda one lambda two lambda ही है, बस हमने नाम चेंज कर दिया, एक ही चीज है। हमने ये चीज बच्चों शो करनी है कि x की दो डिफरेंट डिफरेंट EIGEN Values नहीं हो सकती, तो हमने लैम्डा वन और लैम्डा टू को इक्वल प्रूव करना है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों वो हम करते हैं। अब बच्चों यहां पर हमें कहा गया है कि अगर, अगर इस कंडीशन ऐसी दी हो इफ वगैरह की, तो वहां पर हमें वो गिवन होता है आर्टिकल में। तो बच्चों हम लिखेंगे जब करेंगे proof, since, since x is an eigen vector of A, ठीक है, x हमारा क्या एक EIGEN VECTOR है A मैट्रिक्स का, A क्या स्क्वायर मैट्रिक्स है, तो हमने यहां पर A लिख देना, काम बन जाएगा हमारा, ठीक है बच्चों। अगर x हमारा EIGEN VECTOR है तो बच्चों ये किस फॉर्म को फॉलो करेगा, A x equal to lambda x. ये बात तो पक्की है कि अगर x EIGEN VECTOR हुआ तो वहां पर आइगन वैल्यू भी होगा, लैम्डा के आइगन वैल्यू है, x के EIGEN VECTOR है। अब बच्चों हम यहां लेट करते हैं consider two eigen values lambda one and lambda two of, बस इतना लिखते हैं, लैम्डा वन एंड लैम्डा टू, ठीक है। तो ले, तो यहां पर बच्चों लिखते हैं देयरफॉर, ये फॉर्म कैसी बन जाएगी बच्चों, एक फॉर्म बनाएंगे A x equal to lambda one x see equation number one. बच्चों एक फॉर्म बनाएंगे हम A x equal to lambda two x see equation number two. अब बच्चों इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू से हमें क्या चल रहा है पता कि ए एक्स इसके इक्वल है लैम्डा वन एक्स के और ए एक्स हमारा लैम्डा टू एक्स के इक्वल है। तो बच्चों फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू से रखते हैं, फ्रॉम वन एंड टू हमने क्या हासिल किया बच्चों, वी गेट, वी गेट कि lambda one x equal to lambda two x. अगर lambda one x A x के इक्वल है और lambda two x A x के इक्वल है तो बच्चों ये दोनों भी तो इक्वल होंगे, होंगे ना। अब बच्चों हमने क्या करना है, ये लैम्डा टू एक्स को हम लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे।
ठीक है बच्चों, अब बच्चों यहाँ से हम x निकालेंगे कॉमन, यहाँ पर है lambda one x minus lambda two x, x हमने निकाल लिया कॉमन और बच्चों ये हो जाएगा ऐसा, ठीक है। अब ये x है, ये इसके नीचे जाएगा तो ये हो जाएगा बच्चों equal to zero upon x, और बच्चों जीरो अपॉन एक्स हमारा क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, हमारी ये फॉर्म बन गई lambda one minus lambda two equal to zero. ठीक है ना बच्चों, ऐसी फॉर्म हमारी बन गई। और बच्चों यहाँ पर हम लिख देंगे कि x not equal to zero, जो कि हमें पता है कि x हमारा जीरो नहीं होता इस केस में। अगर बच्चों हमारी ये फॉर्म बन जाए lambda one minus lambda two equal to zero, तो अगर हम लैम्डा टू को राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दें तो बच्चों ये क्या बन जाएगा, lambda one equal to lambda two. हमने बच्चों यही प्रूव करना था, ठीक है ना बच्चों। तो बच्चों I hope कि आपको आर्टिकल थ्री भी समझ आ गया होगा। और अब हम आगे करते हैं लास्ट आर्टिकल फोर, और फिर हम इस आज के लेक्चर को फिनिश करते हैं। नाउ स्टूडेंट्स, हम करने जा रहे हैं आर्टिकल नंबर फोर। स्टेटमेंट है बच्चों, prove that the characteristic roots of a Hermitian matrix are real. तो बच्चों इसकी स्टेटमेंट को हमने ध्यान से समझना है। ये हमें बोल रहा है कि हमने प्रूव करना है कि CHARACTERISTIC ROOTS मतलब कि lambda of a Hermitian matrix, Hermitian matrix हमने अभी पीछे पढ़ा है, क्या कंडीशन होती है बच्चों कि A theta equal to A are real. अब बच्चों यहाँ रियल से हमारा क्या मतलब है कि अगर हमारे पास कोई ऐसी आइगन वैल्यू है वो लैम्डा कॉन्जुगेट के इक्वल हो जाए तो वो रियल कहलाएगी। ऐसा क्यों बच्चों? मान लो कि हमारे पास एक मैट्रिक्स है जिसके अंदर एलिमेंट्स है one two minus three iota four, ठीक है, two three four five six seven, ये बच्चों ए मैट्रिक्स है हमारी। अगर बच्चों इसका हम करते हैं कॉन्जुगेट ए मैट्रिक्स, तो बच्चों वो क्या होगा, ए मैट्रिक्स का कॉन्जुगेट क्या होगा, जो इसमें कॉम्प्लेक्स एलिमेंट्स है वहां पर जो साइन होगा उसका ऑपोजिट होगा, मतलब कि वन, यहां पर साइन माइनस का तो ये हो जाएगा प्लस का, and four two three four five six seven. ठीक है बच्चों, अब बच्चों यहाँ पर है हमारे पास आइगन वैल्यू। मान लो हम यहाँ पर लैम्डा का इसमें एक मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पर जो अंदर एलिमेंट्स हैं उसमें सब में क्या आ जाएगा, लैम्डा लैम्डा आ जाएगा। ठीक है ना, अगर लैम्डा का मल्टीप्लाई करते हैं तो हर जगह लैम्डा लैम्डा आ जाएगा। तो बच्चों ये भी क्या हो जाएगा, लैम्डा ए बार। ठीक है, और बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा, लैम्डा Lambda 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 lambda. तो बच्चों ये क्या EIGEN Values. तो अगर बच्चों अगर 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 अब आप सब कुछ भूल जाएं, सिर्फ इतना देखें कि इसको हम ये रब कर देते हैं, इसको लिखते हैं, मान लो, मान लो मैं दोबारा बताता हूं आपको, मान लो लैम्डा की वैल्यू हमारे पास अगर इस फॉर्म में हो, आप मान लेते हैं कि लैम्डा एक मैट्रिक्स है, ये मान के चलो आपको मैं समझा रहा हूं, लैम्डा एक मैट्रिक्स है, लैम्डा क्या है, एक मैट्रिक्स है और इसकी वैल्यू है one two three four five six seven eight nine. अगर हम लैम्डा कॉन्जुगेट निकालें तो बच्चों जो कॉन्जुगेट होता है वो असर करता है ओनली कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स एलिमेंट्स पे, रियल और इमेजिनरी एलिमेंट्स पे उसका कोई असर नहीं होता, ओनली कॉम्प्लेक्स एलिमेंट्स पे होता है। अगर बच्चों हमारे पास ऐसा मैट्रिक्स है, ठीक है ना, इसमें सारे एलिमेंट्स रियल हैं, one two three four five six seven eight nine, तो बच्चों उसका लैम्डा कॉन्जुगेट भी क्या होगा, one two three four five six seven eight nine, ठीक है ना बच्चों। तो अगर हम लैम्डा को लैम्डा कॉन्जुगेट के इक्वल प्रूव कर दें तो हमारा कैरेक्टरिस्टिक रूट्स रियल हो जाएगा। ओके, अब बच्चों हमने क्या करना, देखें हमारी कंडीशन क्या है कि लैम्डा को हमने लैम्डा कॉन्जुगेट के इक्वल करना है। अब देखिए यहां पर है, हमें गिवन है कि ए हमारा क्या है, जैसे एक मैट्रिक्स होता था, यहाँ पर HERMITIAN MATRIX गिवन है, तो हमारी एक कंडीशन ये वाली होगी। यहां हम लिखेंगे for Hermitian matrix, for Hermitian matrix A theta equal to A. अब बच्चों यहां पर हमसे पूछा गया है कैरेक्टरिस्टिक रूट्स के बारे में, जो बात करी गई है कैरेक्टरिस्टिक रूट्स के बारे में, तो बच्चों यहाँ पर हम लेट करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने प्रूव करना है, हमें गिवन तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेट करते हैं, let lambda be the characteristic, characteristic root of, of a Hermitian matrix A, ठीक है बच्चों। तो लैम्डा क्या है, ए जो कि हमारा HERMITIAN MATRIX है उसका एक रूट है, लैम्डा ए जो हमारा एक HERMITIAN MATRIX है जो इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है उसका रूट है। अब बच्चों अगर लैम्डा HERMITIAN MATRIX का रूट है तो बच्चों वो किस कंडीशन को फॉलो करेगा, A x equal to lambda x.
ठीक है बच्चों, अब बच्चों यहाँ पर बात है HERMITIAN MATRIX की, तो अब हमने क्या करना है अपनी सहूलत के लिए इस कंडीशन को बनाने के लिए lambda equal to lambda conjugate वाली कंडीशन को बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा बच्चों कि बोथ साइड, बोथ साइड हमें एक्स थीटा मतलब कि एक्स ट्रांजुगेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो बच्चों ये इक्वेशन नंबर वन है, ठीक है, हमने मान लिया इक्वेशन नंबर वन, और बच्चों हमने बोथ साइड एक्स थीटा से मल्टीप्लाई कर दिया, ए एक्स हमारा ये रहा, एक्स थीटा से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, लैम्डा एक्स हमारा ये रहा, एक्स थीटा से हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब बच्चों ध्यान से देखो, अब ध्यान देखो, मैं देखे मैं ऐसा करता हूँ इसको मैं यहाँ लिख लेता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा लॉन्ग हो जाएगा, तो मैं सो, ये सोच रहा हूँ कि यही मतलब बोर्ड में हम मुझे रब करना ना पड़े, और मैं यहाँ लिखता हूँ कि A x equal to lambda x से इक्वेशन नंबर वन, और हमने एक्स थीटा का मल्टीप्लाई किया बोथ साइड, तो बच्चों ये हमारा आ गया एक्स थीटा और लैम्डा एक्स। ठीक है बच्चों, इतना हमारा हो गया। अब देखिए हमारा ये फॉर्म बन गया। अब बच्चों हमने जब भी हम, जब भी हम मैट्रिक्स और स्केलर को लिखते हैं, अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक्स थीटा ये भी एक मैट्रिक्स है, ए भी हमारा मैट्रिक्स है और एक्स भी हमारा मैट्रिक्स है, और बच्चों लेफ्ट और राइट हैंड साइड में एक्स थीटा हमारा मैट्रिक्स है, लैम्डा, लैम्डा एक्चुअली ये मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई होता है, लेकिन ये आइगन वैल्यू है, मतलब कि एक स्केलर है, स्केलर है ना बच्चों। अब यहाँ पर आप मैट्रिक्स को छोड़ो, अब ये देखें वेक्टर, अब हम बात करते हैं वेक्टर की कि एक्स थीटा एक वेक्टर है, EIGEN VECTOR बोलते हैं उसको, लेकिन ये एक मैट्रिक्स है, ए भी हमारा क्या मैट्रिक्स है, एक्स हमारा क्या EIGEN VECTOR तो है, लेकिन ये एक मैट्रिक्स है, एन इंटू वन ऑर्डर की मैट्रिक्स है। यहाँ पर भी एक्स थीटा एक मैट्रिक्स है, एक्स मैट्रिक्स है, लेकिन लैम्डा ये EIGEN VALUE है जो कि स्केलर क्वांटिटी है, ये वेक्टर नहीं है। तो बच्चों हम क्या करेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड में तो हमारा यही रहेगा एक्स थीटा ए एक्स, क्योंकि तीनों ही मैट्रिक्स हैं, है ना, लेकिन, लेकिन राइट हैंड साइड में लैम्डा हमारा कोई वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, कोई मैट्रिक्स नहीं है, तो इसको हम बाहर निकाल लेंगे और वेक्टर को एक साथ लिखेंगे, और वेक्टर को एक साथ लिखेंगे। ठीक है बच्चों, हम चाहे तो इस ब्रैकेट को रब कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं एक्स थीटा एक्स, पहले एक्स थीटा था तो एक्स थीटा ही रहेगा। ठीक है बच्चों, हमने ये नहीं कि एक्स पहले लिख देना है, एक्स थीटा ही पहले आएगा। ठीक है बच्चों, अब देखिए, अब बच्चों हमने क्या करना है कि बोथ साइड, बोथ साइड हमने इनका होल थीटा करना है, मतलब होल कॉन्जुगेट करना है। ओके, अब बच्चों जैसे कि मैंने आपको प्रॉपर्टी में बताया था कि अगर हमारे पास यहाँ पर तीन मैट्रिक्स है, ए बी सी तीन मैट्रिक्स हैं ये, ठीक है, या फिर हम लेते हैं एक्स ए वाई, ये हमारे तीन मैट्रिक्स हैं। अगर बच्चों इसका हम करते हैं थीटा, तो बच्चों ये थीटा कैसे होता है, मतलब कॉन्जुगेट कैसे, इसका ट्रांजुगेट कैसे होता है, थीटा को बोलते हैं ट्रांजुगेट। तो बच्चों पहले हम जब लिखेंगे राइट हैंड साइड में तो लिखेंगे वाई थीटा, उसके बाद ए थीटा, उसके बाद एक्स थीटा। तो बच्चों ये उल्टे तरफ से स्टार्ट होता है। तो बच्चों यहां पर भी ये क्या होगा, एक्स थीटा, ए का थीटा और एक्स थीटा का अगेन थीटा, ठीक है, ब्रैकेट डाल के अगेन थीटा इक्वल टू। अब बच्चों यहां पर क्या देखें, यहां पर लैम्डा क्या है हमारा, एक तो ए आइगन वैल्यू है, मतलब कि स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन बच्चों ये जो प्रॉपर्टी अप्लाई होती है ये ओनली मैट्रिक्स के ऊपर होती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैट्रिक्स और वेक्टर एक ही चीज है, ठीक है, आप मान के चलें। तो बच्चों लैम्डा तो हमारा लैम्डा थीटा हो जाएगा, पहले ही हो जाएगा, लेकिन बच्चों अब ये फॉर्म में एक्स थीटा एक्स, ठीक है ना, एक्स थीटा एक्स, तो इसको बच्चों इसका थीटा करेंगे तो पहले होगा एक्स का थीटा, फिर बच्चों इसके बाद होगा एक्स थीटा का थीटा। अब बच्चों यहाँ पर हमने लैम्डा क्यों नहीं लिखा, क्योंकि लैम्डा इनके जैसा नहीं है, ये वेक्टर है, ये मैट्रिक्स है, लैम्डा नहीं है। लैम्डा एक स्केलर क्वांटिटी है, आइगन वैल्यू है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक्स थीटा और एक्स थीटा का अगेन थीटा, ठीक है बच्चों। अब बच्चों देखिए एक्स थीटा हमारा एक्स थीटा ही रहेगा, ए थीटा हमारा ए थीटा ही रहेगा, और बच्चों यहाँ पर एक्स थीटा का अगेन थीटा, ट्रांजुगेट की प्रॉपर्टी होती है कि अगर कोई मैट्रिक्स है उसका थीटा का अगेन थीटा हो जाए तो बच्चों थीटा थीटा कैंसिल हो जाते हैं और वो ए ही रह जाता है। तो बच्चों यहाँ पर भी एक्स थीटा का अगेन थीटा एक्स ही रह जाएगा और यहाँ पर लैम्डा थीटा। अब बच्चों लैम्डा थीटा की बात देखते हैं हम, लैम्डा थीटा देखें, जैसे कि मैंने आपको पीछे जब हमने Hermitian and skew Hermitian matrix पढ़ा था उसके बाद मैंने आपको रिजल्ट बताए थे कुछ कि के ए थीटा हमारा क्या होता है, के कॉन्जुगेट ए थीटा। अब बच्चों यहां पर है लैम्डा थीटा, मतलब ये हमारा क्या है, ये है हमारा के थीटा का ए थीटा, ठीक है। तो हमारा इससे ये बन गया, मतलब के थीटा किसके इक्वल होता है हमारा, इससे हमें चल रहा है पता के कॉन्जुगेट के। तो बच्चों यहां पर भी के हमारा क्या था, एक स्केलर क्वांटिटी है, यहां पर लैम्डा थीटा भी एक स्केलर क्वांटिटी है, तो लैम्डा थीटा क्या होगा, लैम्डा कॉन्जुगेट। एक्स थीटा हमारा एक्स थीटा रहेगा और बच्चों यहां पर भी सेम यही चीज, एक्स थीटा का अगेन थीटा एक्स हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों। इतना आपको समझ आ गया, तो इसको हम रब कर देते हैं। अब देखिए बच्चों इतना हमारा आ गया। अब बच्चों हमने क्या करना, देखें स्टार्टिंग में हमने लिखा कि for Hermitian matrix A theta हमारा ए के इक्वल है, ए थीटा हमारा ए के इक्वल है, तो बच्चों यहाँ पर जो ए थीटा है इसको हम ए लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। मैं नेक्स्ट स्टेप में लिख देता हूं कि एक्स थीटा ए थीटा की जगह पर मैं लिख दूंगा ए एक्स लिख दूंगा equal to lambda conjugate x theta x.
ठीक है ना बच्चों, ए थीटा को हमने ए के इक्वल लिख लिया। अब बच्चों from equation number one A x हमारा लैम्डा एक्स के इक्वल है, यहाँ बच्चों हमारा बन रहा है ए एक्स, तो बच्चों यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, x theta lambda x, A x की जगह पर मैंने क्या लिख दिया, लैम्डा एक्स, लैम्डा कॉन्जुगेट और एक्स थीटा एक्स रहेगा। और बच्चों ये कैसे बना, हम लिखेंगे फ्रॉम वन, यहाँ दे देंगे रेफरेंस, फ्रॉम वन से हमारा ए एक्स लैम्डा एक्स के इक्वल है। अब बच्चों फिर देखें ये क्या है, एक मैट्रिक्स वेक्टर है, ये मैट्रिक्स वेक्टर है, बीच में क्या स्केलर क्वांटिटी। यहाँ पर देखें ये तो ठीक है, देखें लैम्डा बार क्या है हमारा एक स्केलर क्वांटिटी है, तो ये तो एक साइड में है, लेकिन ये दोनों मैट्रिक्स जो वेक्टर हैं ये दोनों साथ साथ में, लेकिन यहाँ पर बीच में क्या आ रहा है लैम्डा, ठीक है ना। तो बच्चों इसको हम कैसे लिख सकते हैं, हम स्केलर को पहले लिख के और वेक्टर को एक साथ लिख लेंगे, मतलब एक्स थीटा एक्स, हम एक्स को एक साथ लिख लेंगे। तो बच्चों ये एक्स पहले नहीं आ सकता, एक्स इस फॉर्म में नहीं आ सकता, ठीक है ना, क्योंकि जो वेक्टर्स होते हैं उनकी डायरेक्शन होती है। तो बच्चों ये क्या होगा, lambda x theta x equal to, और बच्चों राइट हैंड साइड में तो यही रहेगा। ओके, अब बच्चों हम क्या करेंगे कि राइट हैंड साइड को हम लेफ्ट हैंड साइड में ट्रांसफर कर देंगे, lambda x theta x minus lambda conjugate x theta x, और राइट हैंड साइड में बच गया बाकी जीरो। अब बच्चों हम क्या करेंगे कि, कि एक्स थीटा एक्स और एक्स थीटा एक्स को हम निकाल लेंगे कॉमन, तो बच्चों अंदर क्या बच जाएगा ब्रैकेट के, लैम्डा माइनस लैम्डा बार, मतलब कि lambda minus lambda conjugate, bar भी कहते हैं, ठीक है बच्चों उसको, x theta x equal to zero. अब बच्चों यहाँ पर हम क्या करेंगे, लैम्डा माइनस लैम्डा बार और ये एक्स थीटा एक्स को जीरो के नीचे भेज देंगे, यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाकर डिवाइड हो जाएगा राइट हैंड साइड में, तो हो जाएगा zero x theta equal to x. अगर बच्चों ये फॉर्म हमारी आ जाती है तो बच्चों हम क्या लिखेंगे, lambda minus lambda bar equal to zero, और बच्चों यहाँ पर हम रेफरेंस दे देंगे कि x theta not equal to zero and x not equal to zero, ठीक है बच्चों। ये लिखने के बाद हमने ये रेफरेंस जरूर देना है कि एक्स थीटा भी हमारा जीरो के इक्वल नहीं है और एक्स भी हमारा जीरो के इक्वल नहीं है, लेकिन ऊपर न्यूमरेटर में जीरो था तो हमारा ये जीरो बन गया, ठीक है ना। तो बच्चों बच्चों ये रेफरेंस क्यों देखते हैं, क्योंकि जीरो अपॉन जीरो हमारा क्या होता है, ये भी जीरो होता है, लेकिन बच्चों जीरो अपॉन वन भी हमारा जीरो होता है, लेकिन यहाँ वन तो हमारा जीरो नहीं है ना, तो वन नॉट इक्वल टू जीरो है, तो इसलिए एक्स थीटा एक्स हमारा ये वाला केस बन रहा है कि वो नॉट इक्वल टू जीरो है, ठीक है ना बच्चों। तो दोनों को अलग अलग करके हम लिख देंगे। अब बच्चों हम क्या करेंगे कि लैम्डा बार को शिफ्ट करेंगे राइट हैंड साइड में, तो बन जाएगा lambda equal to lambda conjugate. बच्चों यही हमने प्रूव करना था। ओके तो बच्चों हेंस प्रूव।
अगर ये कंडीशन प्रूव हो जाती है तो उसका मतलब क्या हुआ कि कैरेक्टरिस्टिक रूट्स हमारा क्या है, रियल है। सो स्टूडेंट आई होप कि आपको जितने भी आज हमने Articles कराए हैं ये समझ आगे होंगे, और अगर आपको वीडियो से कुछ बेनिफिट हुआ तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और लाइक करना मत भूलें। और बच्चों साथ में अगर कुछ भी क्यूरी हो आपको इस टॉपिक से रिलेटेड तो पूछें, कमेंट करें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी। अब बच्चों हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चन, तो बने रहे, फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye.
Please subscribe my channel. Thank you.